Hello everyone, I am Priyanka Gaur. Welcome back to my channel Learning With Pace. हम लोग class 6 history का चैप्टर नंबर 8 कर रहे हैं। The chapter name is Vital Villages and Thriving Towns. Vital का मतलब होता है एसेंशियल, थ्राइविंग का मतलब होता है फ्लरिश्ड। तो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि villages, टाउन्स एंड cities में किस तरीके से सोशल डेवलपमेंट हो रहा था, किस तरीके से villages, टाउन्स एंड cities का डेवलपमेंट हो रहा था। इससे पहले तो हमने पॉलिटिकल डेवलपमेंट पढ़ा, अब हम सोशल डेवलपमेंट पढ़ेंगे इस चैप्टर में। Prabhakar की यहाँ पर एक स्टोरी बताई गई है। Prabhakar ब्लैक स्मिथ की शॉप पर था। ब्लैक स्मिथ कौन होते हैं? जो आयरन से आयरन टूल्स बनाते हैं, जो लोहे का काम करते हैं एंड लोहे से टूल्स बनाते हैं, वेपन्स बनाते हैं, राइट। जैसे कि ब्लैक स्मिथ को हम हिंदी में कहते हैं लोहार। आपने गोल्ड स्मिथ सुना होगा जो सोने का काम करते हैं, ऐसे ही ब्लैक स्मिथ क्या होते हैं, ये आयरन का काम करते हैं। तो Prabhakar जो है वो एक लोकल शॉप पर स्मिथ्स को देख रहा था कि वो किस तरीके से आयरन से आयरन टूल्स बना रहे हैं, मतलब लोहे से वो लोहे के उपकरण बना रहे हैं, औजार बना रहे हैं। अब उसने वहाँ शॉप पर देखा कि एक छोटे से स्मॉल से बेंच पर आयरन टूल्स रखे हैं, जैसे कि एक्सिस एंड सिकल्स। एक्सिस का मतलब कुल्हाड़ी, सिकल्स का मतलब हंसियाँ या फिर दराती कहते हैं इसे। तो उसने देखा कि स्मॉल बेंच पर जो ये आयरन टूल्स रखे हैं ये रेडी फॉर सेल है, मतलब इनको बनाकर इसलिए रखा गया ताकि इसे बेचा जा सके। एंड इसके अलावा उसने लोकल शॉप पर क्या देखा, ब्राइट फायर देखी, मतलब एक आग की भट्टी देखी। अब उस आग की भट्टी में जो आयरन है उसे हीट किया जा रहा था और फिर उसे बीट किया जा रहा था। देखो आयरन से आयरन टूल्स बनते हैं हीट एंड बीट के प्रोसेस से, हीटिंग एंड बीटिंग प्रोसेस किस तरीके से होता है ये? पहले तो आयरन को गर्म किया जाएगा, गर्म करके उसे तपाया जाएगा, फिर उस पर हथौड़ा मारा जाएगा, हथौड़ा मारकर फिर उसे शेप दे दी जाती है। तो इसे हम हीटिंग एंड बीटिंग कहते हैं। अब उसने ये भी देखा कि उस शॉप में काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ थी, मतलब काफ़ी ज़्यादा शोर शराबा भी हो रखा था और काफ़ी ज़्यादा गर्मी थी, लेकिन फिर भी उसे ये सब चीज़ें देखना बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि काफ़ी क्यूरियस बच्चा था, तो उसे बड़ा फैसिनेटिंग सा लग रहा था कि किस तरीके से आयरन टूल्स बनाए जा रहे हैं। अब हम यहाँ पर आयरन टूल्स एंड agriculture के बारे में बात करेंगे कि आयरन टूल्स कौन-कौन से यूज़ किए जाते थे, agriculture में इनका किस तरीके से यूज़ किया गया। देखो आज के टाइम पर तो हम अपनी डेली रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आयरन एंड स्टील से बने हुए चीज़ों को यूज़ करते हैं, मतलब हम डेली लाइफ्स में आयरन का यूज़ करते हैं, आयरन टूल्स का, स्टील टूल्स का यूज़ करते हैं, और इसीलिए हम आयरन के यूज़ को आज के टाइम पर फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं क्योंकि हम डेली लाइफ में जो चीज़ यूज़ करते हैं हम उसको इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दे पाते। अगर हम ये बात करें कि आयरन का यूज़ कब हुआ था हमारे सब कॉन्टिनेंट पर, तो आयरन का यूज़ होने लगा था 3000 ईयर्स अगो। 3000 साल पहले आयरन का यूज़ होने लगा था हमारे सब कॉन्टिनेंट पर, ठीक है।
Some of the largest collections of iron tools and weapons were found in the megaliths burial, about which you have read in chapter number 4. आपने चैप्टर नंबर 4 में क्या पढ़ा था? मेगालिथिक बेरियल के बारे में पढ़ा था। कौन कौन सी बेरियल साइट थी वो? बुर्जहोम एंड इनाम गांव। आपने वहां पर क्या देखा था कि वहां पर बहुत सारे आयरन टूल्स, मतलब आयरन के बने हुए टूल्स पाए गए, औजार पाए गए एंड वेपन्स पाए गए थे, ठीक है। तो आपने ये मेगालिथिक बेरियल साइट में देखा था कि 3000 साल पहले आयरन का यूज होने लगा था। और हमने ये भी देखा था कि बेरियल साइट्स पर जब लोग, जब वहाँ पर लोगों को दफनाया जाता था ना, उनके साथ भी आयरन टूल्स एंड वेपन्स को भी दफनाया जाता था। तो ये चीज़ तो हमने मेगालिथिक बेरियल में पढ़ ली थी, जिसमें हमने दो साइट पढ़ी थी, बुर्जहोम एंड इसके अलावा इनाम गांव। फिर अगर हम 2500 साल पहले की बात करें तो 2500 साल पहले क्या हुआ कि जो आयरन के टूल्स थे ना, जो टूल्स बनाए जाते थे, उनका उपयोग बढ़ने लगा। अब आयरन के जो बने हुए टूल्स थे, जैसे कि एक्सिस मतलब कुल्हाड़ी, आयरन प्लाउशेयर मतलब आयरन के बने हुए हल, लोहे वाले हल, वो यूज़ किए जाने लगे। तो 2500 साल पहले आयरन टूल्स का यूज़ बढ़ने लगा था। वैसे तो आयरन टूल्स को यूज़ किया जाने लगा था 3000 साल पहले, लेकिन 2500 साल पहले कहते हैं ना कि किसी चीज़ का यूज़ बढ़ने लगता है, उपयोग बढ़ने लगता है, तो वो 2500 साल पहले होने लगा था। हमने चैप्टर नंबर 5 में भी इसके बारे में पढ़ा है, जो मैं आपको अभी रिकॉल कराऊंगी। अब पहले तो बात करते हैं कि आयरन से बने हुए जो टूल्स थे, जैसे कि एक्सिस, एक्सिस का यूज किस लिए किया जाता था? ध्यान रखना, फॉरेस्ट को क्लियर करने के लिए, ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अब इसके अलावा दूसरा टूल कौन सा था जिसको यूज किया जाने लगा था ज्यादातर? वो था आयरन प्लाउशेयर, मतलब लोहे का बना हुआ हल। इसे यूज किया जाता था एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए, ठीक है। किसको? एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए। अब मैं आपको रिकॉल कराती हूँ कि हमने क्या पढ़ा था। हमने ये जाना था कि आयरन प्लाउशेयर से पहले ना वो लोग वुडन प्लाउशेयर का यूज करते थे। अब लकड़ी का बना हुआ प्लाउशेयर होता था, तो क्या होता था कि उससे लैंड को अच्छे से टोइल नहीं किया जाता था। तो जब लैंड को अच्छे से टोइल नहीं करेंगे तो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन अच्छा नहीं होगा, क्योंकि जब अग-, अगर हमें खेती का प्रोडक्शन बना, बढ़ाना है तो हमें अच्छे से जोतना पड़ेगा ज़मीन को, ठीक है, जिसे हम टॉयलिंग कहते हैं। लेकिन जब आयरन प्लाउशेयर का यूज़ किया जाने लगा तो इन लोगों ने ये पाया कि अ, जो ज़मीन है, जो लैंड है, उसको अच्छे से टोइल किया जा रहा है, और जब ज़मीन अच्छे से टोइल होने लगेगी तो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन बढ़ने लगेगा। तो पहले तो ये लोग क्या करते थे, वुडन प्लाउशेयर का यूज़ करते थे, लेकिन फिर आयरन प्लाउशेयर का यूज़ होने लगा था। जब इनको मेटल के बारे में पता लगने लगा तो इन्होंने मेटल से बने हुए उपकरण का यूज़ करने, यूज़ करना शुरू कर दिया। तो इन्होंने आयरन प्लाउशेयर का यूज़ किया एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए। तो यही हमने इस पैराग्राफ में पढ़ना था कि आयरन टूल्स कौन-कौन से थे एंड आयरन टूल्स का एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन में क्या यूज किया जाया, किया जाया करता था।
अब हम देखेंगे कि एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन में दूसरा स्टेप कौन सा था। एक तो हमने ये देखा कि आयरन से बने हुए टूल्स को यूज़ किया जाता था। अब दूसरा हम देखेंगे इरिगेशन। इरिगेशन के थ्रू भी एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन को बढ़ाया जाता था। The kings and kingdoms you have been reading about could not have existed without the support of flourishing villages. देखो विलेजेस का फ्लरिश्ड होना बहुत ज़रूरी था। अगर विलेजेस फ्लरिश्ड नहीं होते ना तो राजा रहता ना राजा के पास उसका किंगडम रहता। क्यों? क्योंकि देखो विलेजेस में एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन होता था और हमने टैक्स के बारे में पढ़ा था, सबसे ज़्यादा टैक्स जो है वो agriculture पर लगा हुआ था। एंड कोई भी विलेज उस टाइम पर तब ज़्यादा फ्लरिश्ड माना जाता था जहाँ पर एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन अच्छी मात्रा में होता है। While new tools and the system of transplantation, जिसमें हमने पैडी ट्रांसप्लांटेशन के बारे में बात की थी, ये भी हम चैप्टर 5 में पढ़ चुके हैं। Increased production, irrigation was also used. तो नए नए टूल्स का यूज़ किया जाने लगा, जैसे कि एक्सेस, आयरन, प्लाउशेयर, इनका यूज़ किया जाने लगा। इसके अलावा ट्रांसप्लांटेशन का यूज़ किया जाने लगा। और ये ट्रांसप्लांटेशन के बारे में हमने पैडी ट्रांसप्लांटेशन के बारे में बात की थी। अगर आपने वो चैप्टर नंबर 5 में नहीं देखा तो प्लीज़ आप उसको देख लेना। एंड इससे क्या होने लगा, न्यू सिस्टम से जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन है वो बढ़ने लगा। इसके अलावा इरिगेशन का अच्छे से यूज़ होने लगा, सिंचाई अच्छे से होने लगी। And irrigation works that were built during this time included like canals, wells, tanks and artificial lakes. तो इरिगेशन की जाती थी किसके द्वारा? कैनल्स बनाए गए, वेल्स बनाए गए, मतलब कुएं बनाए गए, टैंक्स रखे गए, इसके अलावा आर्टिफिशियल लेक्स बनाई गई, जिससे खेतों में पानी दिया जाता था। और खेतों में अगर प्रॉपर पानी दिया जाएगा तो प्रोडक्शन तो अच्छा होगा ही, एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन, राइट। अब इसके अलावा यहाँ पर देखो आयरन टूल्स दिए गए हैं। यहाँ आप देख रहे हो ये है टोंग। आपने घर में सुना होगा जो जिसे आप रोटियां वगैरह सेकते हो ना, जिसे हम चिमटा कहते हैं शायद, है ना, चिमटा ही कहेंगे ना उसे हम, उसे हम इंग्लिश में टोंग कहते हैं। अब यहाँ पर ये भी दो आयरन, अ, जो है टूल्स बन दिखाए गए हैं यहाँ पर। तो देखते हैं यहाँ पर ये कौन-कौन से हैं। एक तो है सिकल, ये देखो ये है सिकल। फिर है टोंग, यहाँ पर आप देख रहे हो ये है टोंग जिसे हम हैंडलर भी कहते हैं। एंड फिर है ये एक्स, ये देखो ये है एक्स, ये है कुल्हाड़ी, ठीक है। इस तरीके से आयरन टूल्स बनाए जाते थे एंड इनको यूज़ किया जाता था। वैसे आज के टाइम पर तो हम आयरन टूल्स का एंड स्टील टूल्स का डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, तो इसीलिए हम इसकी इतनी इंपॉर्टेंस नहीं जान पाते। यहाँ पर ये एक एक्टिविटी दी गई है, आपने इनको फिल इन करना है यहाँ इन ब्लैंक्स में। तो पहला क्या है, kings need money for armies, palaces and forts. भाई राजा जो है उसको अपनी आर्मी, पैलेसेस एंड फोर्ट्स के लिए पैसा चाहिए, आर्मीज को मेंटेन करने के लिए, पैलेसेस को मेंटेन करने के लिए, इसके अलावा जो फोर्ट्स होते हैं उनको बनवाने के लिए। तो किंग को क्या चाहिए? पैसा चाहिए, मनी चाहिए। तो अब राजा क्या करेगा? फार्मर्स पर टैक्स लगाएगा। तो फार्मर्स पर टैक्स लगाएगा, टैक्स की डिमांड करेगा। तो अब फार्मर्स क्या करेंगे? फार्मर्स को टैक्स पे करना है तो वो टैक्स पे करने के लिए एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन को इंक्रीज करेंगे। तो ये वाला जो पॉइंट है ये इस नंबर पर, थर्ड नंबर पर आ जाएगा। अब एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन को इंक्रीज करना है तो वो इंक्रीज होगा इरिगेशन के थ्रू। अब यहाँ पर जो राजा हैं वो क्या करेंगे? वो मनी प्रोवाइड करेंगे एंड जो इरिगेशन प्लान है फिर वो वर्कआउट करेंगे। तो यहाँ पर फिफ्थ नंबर पर ये आ जाएगा। फिर अगर हम सिक्स्थ की बात करें तो सिक्स्थ पर आएगा labour is provided by the people. अब लोग जो हैं, जो फार्मर्स हैं, वो लेबर प्रोवाइड करेंगे, मतलब वो काम करेंगे ताकि इरिगेशन प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज हो सके। अब प्रोडक्शन इंक्रीज होगा, अब प्रोडक्शन इंक्रीज होगा तो रेवेन्यू भी अच्छा खासा आएगा। अब रेवेन्यू अच्छा खासा आएगा तो नाइन्थ नंबर पे आएगा ये वाला पॉइंट कि राजा को तो हेल्प होगी ही, इसके अलावा फार्मर्स की भी हेल्प होगी क्योंकि फार्मर्स को भी बेनिफिट मिलेगा उस रेवेन्यू से, उस क्रॉप प्रोडक्शन से। एक तो आ, किस तरीके का बेनिफिट होगा कि वो टैक्स दे पाएंगे राजा को, और दूसरा ये होगा कि कुछ रेवेन्यू अपने लिए भी बचा पाएंगे एंड जो क्रॉप प्रोडक्शन हुआ है उसको वो बाहर बेच भी पाएंगे। तो अच्छे खासे तरीकों से जो फार्मर्स है फिर वो कमा सकते थे। Who lived in the villages. अच्छा देखो ध्यान से सुनना ये वाले पॉइंट्स, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं और हर एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चंस मैं बताऊंगी कि किस तरीके से पूछे जाते हैं। There were at least three different kinds of people living in most villages in the southern and northern parts of the subcontinent. तो अगर हम सदर्न एंड नॉर्दर्न पार्ट की बात करें तो यहाँ पर तीन डिफरेंट काइंड ऑफ पीपल रहते थे, तीन तरीके के लोग। जैसे कि in Tamil region large land owners were known as Vellalar. तो यहीं से एक क्वेश्चन बन गया, ठीक है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तमिल रीजन में जो लार्ज लैंड ओनर्स थे, मतलब जिनके पास अच्छी खासी ज़मीन थी भाई, जो बड़ी बड़ी ज़मीनों के मालिक थे, उनको क्या कहा जाता था? वेलालर। और ये क्वेश्चन आया हुआ है not only CTET बल्कि एसएससी एंड यूपीएससी में भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ध्यान देना इन चीज़ों पर। तो तमिल रीजन में जो लार्ज लैंड ओनर्स थे उनको कहा जाता था वेलालर। एंड जो ऑर्डिनरी प्लाउमैन थे, मतलब जो हल वगैरह चलाया करते थे, उनको उझावर कहा जाता था। एंड जो लैंडलेस लेबरर्स थे, जिनके पास ज़मीन अपनी नहीं थी, जो दूसरों के खेतों में काम करते थे, एंड इसके अलावा जो स्लेव्स थे, उन दोनों को ही कहा जाता था कदाइसियार एंड आदिमाई। तो आप कैसे ध्यान रखेंगे? आपको ध्यान में ये रखना है, और यहीं से ये जो पॉइंट है ना, ये सारा का सारा बहुत इंपॉर्टेंट है।
इसको आपने हाईलाइट करके रखना है। तो पहले आपने क्या जानना है कि जो लार्ज लैंड ओनर्स थे उनको कहा जाता है वेलालर तमिल रीजन में, एंड जो ऑर्डिनरी प्लाउमैन थे उनको कहा जाता है उझावर, एंड जो लैंडलेस लेबरर्स थे, इसके अलावा जो स्लेव्स थे, जो दास वगैरह थे, जो नौकर चाकर थे, उनको कदाइसियार एंड अदिमाई कहा जाता था। तो ये आपको ध्यान रखने ही रखने हैं, तीनों नाम बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अब नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। अब यहाँ पर हम नॉर्दर्न पार्ट की बात करेंगे। यहाँ पहले तो हमने अभी बात की थी सदर्न पार्ट की, जिसमें हम तमिल रीजन देखा था हमने। अब हम नॉर्दर्न पार्ट की बात करेंगे। हमने यहाँ पढ़ा था ना कि सदर्न एंड नॉर्दर्न पार्ट्स में three different kinds of people रहा करते थे। तो तमिल में हमने ये तीन लोग देखे, Vellalar, Uzhavar and third one is Kadaisiyar and Adimai. Next है नॉर्दर्न पार्ट में। नॉर्दर्न पार्ट में तीन डिफरेंट काइंड ऑफ पीपल कौन रहते थे वो देखो अभी आप। सबसे पहले यहाँ पर बात की गई है ग्राम भोजक के बारे में। अब ग्राम भोजक कौन थे? वो विलेज के हेडमैन थे, मतलब जो मुखिया होते हैं ना गांव के, उनको कहा जाता था ग्राम भोजक। अब ये जो विलेज हेडमैन है इनको ग्राम भोजक कहा जाता था नॉर्दर्न पार्ट में। Usually man from the same family held the position for generations. अब क्या होता था कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में इस पोस्ट को ट्रांस-, ट्रांसफ़र कर दिया जाता था। जैसे कि ये हेडमैन है, अब इसका जो बेटा होगा फिर उसको हेडमैन बनाया जाएगा, फिर इसके बेटे को हेडमैन बनाया जाएगा, फिर इसके बेटे को हेडमैन बनाया जाएगा। तो क्या होता था कि वन जनरेशन से दूसरी जनरेशन में पोस्ट को ट्रांसफ़र कर दिया जाता था, जिसे हम कहते हैं हेरेडिटरी। ठीक है, तो हेरेडिटरी क्राउन को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। जैसे कि हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल ले सकते हैं मौर्यन एम्पायर का। पहले चंद्रगुप्त मौर्य, फिर उनके बेटे थे बिंदुसार, फिर उनके बेटे थे अशोका। ठीक है, तो पहले चंद्रगुप्त मौर्य ने रूल किया, फिर उनके बेटे बिंदुसार ने रूल किया, फिर उनके बेटे अशोका ने रूल किया। तो इसी तरीके से यहाँ ग्राम भोजक की जो पोस्ट है वो भी ऐसे हेरेडिटरी, अ, जो है ट्रांसफ़र कर दी जाती थी। The Gram Bhojak was often the largest land owners. और जो ये ग्राम भोजक होते थे, गांव के जो मुखिया होते थे, ये होते थे लार्ज लैंड ओनर। इनके पास बड़ी-बड़ी ज़मीनें होती थी। अब इन ज़मीनों पर ये खुद तो काम करेंगे नहीं, इन पर काम करने के लिए इन्होंने स्लेव्स रखे हुए थे एंड कुछ वर्कर्स को हायर किया हुआ था जो इनकी ज़मीनों पर कल्टीवेशन किया करते थे। अब इसके अलावा ये जो हेडमैन थे ये काफ़ी पावरफुल भी होते थे और राजाओं ने जो गांव से टैक्सेस को कलेक्ट करने का काम था वो इन विलेज हेडमैन को ही दे रखा था। तो जो ये ग्राम भोजक थे या विलेज हेडमैन जो थे ये लोगों से टैक्सेस कलेक्ट किया करते थे और फिर राजा को दिया करते थे।
इसके अलावा ये ग्राम भोजक का काम क्या था, ये कभी-कभी जज बन जाते थे और कभी-कभी पुलिसमैन। That means अगर गांव में किसी को न्याय दिलाना है तो ये जज बन गए, कहीं कुछ हुआ है और जैसे कहीं छोटा-मोटा क्राइम हो गया, कोई सिविल क्राइम हो गया, कुछ भी हो गया, तो ये पुलिस की तरह उस, उसकी जांच पड़ताल भी करते थे। तो हमने यहाँ पर क्या देखा, देखो ग्राम भोजक जो थे वो विलेज हेडमैन थे, ठीक है। पहला पॉइंट हमने ये देखा। दूसरा पॉइंट हमने ये देखा कि जो ये ग्राम भोजक की पोस्ट थी ये हेरेडिटरी थी, मतलब एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफ़र कर दी जाती थी। फिर थर्ड हमने ये देखा कि ये लार्ज लैंड ओनर से इनके पास बड़ी-बड़ी ज़मीनें थी। फिर फोर्थ पॉइंट हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि ये अपने नीचे स्लेव्स एंड वर्कर्स को हायर करते थे जो इनकी ज़मीनों पर काम करते थे। फिफ्थ हमने ये देखा कि ये विलेज हेडमैन काफ़ी पावरफुल थे। इसके अलावा राजाओं ने इनको क्या काम दे रखा था कि ये विलेज हेडमैन गांव से टैक्सेस को कलेक्ट करेंगे और फिर वो टैक्सेस ये देंगे राजा को। फिर सिक्स्थ हमने क्या देखा कि ये जो विलेज हेडमैन है ये पावरफुल थे, that means कि इनको न्यायाधीश का काम भी दे रखा था, जज करने का कि भाई किसको सजा देनी है किसको नहीं देनी है। अब इसके अलावा ये पुलिसमैन का भी काम करते थे, अगर कहीं पर कुछ भी क्राइम हुआ है तो उसकी जांच पड़ताल, भाई किसने किया है क्या कुछ है, तो इन चीज़ों की जांच पड़ताल भी ये लोग किया करते थे। तो आपको ये सारे पॉइंट याद रखने हैं। ग्राम भोजक के अलावा मैं एक सेकेंड पेन का कलर चेंज कर देती हूँ, दूसरा पेन ले लेते हैं, ये बढ़िया है। तो ग्राम भोजक के अलावा अब आते हैं इंडिपेंडेंट फार्मर्स। अब इंडिपेंडेंट फार्मर्स को कहा जाता है गृहपतिज। अब ये कौन होते थे, इनके पास ना स्मॉल लैंड्स होती थी, तो इन्हें कहते थे स्मॉलर लैंड ओनर्स। मतलब इनके पास खुद की ज़मीन होती थी लेकिन बहुत कम होती थी। अब जितनी भी होती थी ना उसमें ये अपना गुजर बसर कर लिया करते थे, तो इनको हम कहते हैं गृहपतिज। तो इनके पास खुद की ज़मीन होती थी, इनको दूसरे की ज़मीन पर काम करने की ज़रूरत नहीं होती थी। अब जितनी ज़मीन इनके पास होती थी उसमें ये अपना गुजर बसर कर लिया करते थे। तो गृहपतिज वो थे जो स्मॉल लैंड ओनर्स थे। Then there were men and women such as Das and Karmakar. अब भैया यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार आ रखा है कि कर्मकार कौन थे। कर्मकार वो लोग थे जिनके पास अपनी ज़मीन खुद की नहीं होती थी, वो मेन एंड वीमेन जिनके पास अपनी खुद की ज़मीन नहीं होती थी। एंड ये अपने लाइवलीहुड को कैसे अर्न करते थे, ये दूसरों की ज़मीनों पर काम करते थे और तब जाकर ये अपने लाइवलीहुड को अर्न किया करते थे। अब इसके अलावा विलेजेस में क्राफ्ट पर्सन्स भी होते थे। अब क्राफ्ट पर्सन कौन हुए, जो हाथों की कलाकारी किया करते थे, मतलब हाथों से काम किया करते थे, मैनुअल वर्क किया करते थे, जैसे कि ब्लैकस्मिथ जिसे हम लोहार कहते हैं, पोटर जिसे हम कुम्हार कहते हैं, कारपेंटर जो लकड़ी का काम करते हैं, एंड वीवर वो हो गए जो बुनाई करते हैं कपड़ों की।
अब देखो हम इसको कैसे समअप करेंगे ये वाला पार्ट। आपने इसमें क्या-क्या याद रखना है, आपने ये याद रखना है कि, अ, नॉर्दर्न एंड सदर्न पार्ट के सब कॉन्टिनेंट पार्ट में तीन तरीके के लोग रहा करते थे। तो आपको ऐसे कंपेयर में ऐसे अपनी बुक में लिख लेना, यहाँ पर लिखना एक जगह तमिल रीजन जो कि सदर्न पार्ट था एंड यहाँ पर लिखना northern part. So southern part में आप क्या लिखोगे, आप ऐसे तीन पॉइंट लिखना। पहले लिखना वेलालर, वेलालर वो लोग थे जो लार्ज लैंड ओनर्स थे। दूसरा लिखना उजावर, वो लोग जो ऑर्डिनरी प्लाउ मैन थे, जो हल वगैरह का काम किया करते थे। एंड थर्ड आप लिखेंगे कदाइसियार एंड अदिमाई, जो, अ, स्लेव्स एंड लैंडलेस लेबरर्स थे। अब दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो नॉर्दर्न पार्ट में वो लोग जिन जो लार्ज लैंड ओनर्स थे वो थे ग्राम भोजक। दूसरे थे गृहपति जो कि, अ, इंडिपेंडेंट लैंड ओनर्स थे, मतलब इंडिपेंडेंट फार्मर्स थे, उनके पास अपनी छोटी-छोटी ज़मीनें होती थी जिसे हम स्मॉल लैंड ओनर्स भी कहेंगे। एंड थर्ड वो लोग थे जो लैंडलेस लेबरर्स थे। तो इनको क्या कहा जाता था नॉर्दर्न पार्ट में, इनको कहा जाता था कर्मकार, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। अभी हम अर्लीस्ट Tamil Compositions की बात करेंगे। तो तमिल में जो अर्लीस्ट वर्क है उनको हम संगम लिटरेचर कहते हैं। अब देखो संगम लिटरेचर क्यों कहा जाता है वो चीज़ यहाँ पर बताई है। अब ये जो संगम लिटरेचर है ये 2300 साल पहले कंपोज किए गए थे और इस लिटरेचर को संगम लिटरेचर क्यों कहा जाता है, रीज़न ये है कि जो पोइट्स थे ना, वो पोइट्स एक असेंबली में आकर मिलते थे, बहुत सारे पोइट्स होते थे। देखो पहले तो मैं संगम का मतलब बता देती हूँ। जैसे कि सपोज करो ये एक नदी, ये दूसरी नदी, ये तीसरी नदी। अब ये तीनों नदी जब आगे जाकर एक जगह मिल जाएंगी तो इनको क्या कहेंगे हम, तीनों नदियों का संगम कहेंगे, क्योंकि ये एक जगह आकर मिल गई। तो ऐसे ही संगम का मतलब यहाँ पर क्या है, असेंबली, मतलब बहुत सारे पोइट्स आते थे एक जगह पर आकर वो लोग मिलते थे, बैठते थे और वहाँ पर उन सब ने मिलकर, अ, जो लिटरेचर है उसे कंपोज किया एंड then compile किया। तो बहुत सारे पोइट्स आकर ऐसे मिलते थे, बैठते थे, तो इन्हीं को हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं पोइट्स का संगम। तो उन्होंने बैठकर लिटरेचर को कंपोज किया एक साथ मिलकर एंड कंपाइल किया था। एंड ये जो संगम होता था ये कहाँ हुआ था, सिटी ऑफ मदुराई में, मदुराई शहर में। एंड जो तमिल टर्म्स है ना, जो आप map number seven one hundred five page पर देखेंगे, ये सब आपको संगम लिटरेचर में टर्म्स देखने को मिलेंगी। तो आपको इसमें क्या ध्यान रखना है, एक तो ये चीज़ ध्यान रखनी है कि संगम लिटरेचर सदर्न एरिया में ये डेवलप हुआ था और सदर्न एरिया में मैंने आपको लास्ट वीडियो में, अभी प्रीवियस वीडियो में बताया था कि चेराज, चोलाज एंड पांड्याज, इन तीनों किंगडम ने ही संगम लिटरेचर को डेवलप किया था खूब, क्योंकि इसको पूरा सपोर्ट किया था।
अब जो ये राजा थे, ये जो है, ये संगम लिटरेचर को सपोर्ट करते थे एंड ये जो असेंबली होती थी, तो ये असेंबली मदुराई शहर में होती थी और इस असेंबली को संगम कहा जाता था, जिसमें बहुत सारे पोइट्स आकर बैठते थे एंड लिटरेचर को कंपोज एंड कंपाइल करते थे और इसी कंपाइलेशन को संगम लिटरेचर कहा गया। तो ध्यान रखना, ये जो संगम लिटरेचर है ये तमिल रीजन की है, सदर्न पार्ट की, ध्यान रखना ये चीज़, ठीक है। बस आपको अभी इसमें इतना ही ध्यान रखना है। अब जो ये आगे वाला पार्ट है ये हम Next Video में करेंगे। आप मेरे साथ टेलीग्राम एंड इंस्टाग्राम पर जुड़ना बिल्कुल मत भूलना। इन दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। My Instagram ID is Priyanka Gaur 8 and इसके अलावा आप लोग टेलीग्राम पर मुझे सर्च कर सकते हो Learning With Pace के नाम से। मिलते हैं Next Video में। This side Priyanka Gaur, I wish you all the best, keep learning. Thank you so much for watching this video. Thank you. Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel Learning With Pace. हम लोग class 6 की History का चैप्टर नंबर 8 कर रहे थे। चैप्टर नंबर 8 का ये है second part and the chapter name is Vital Villages and Thriving Towns. देखो, हमने प्रीवियस टॉपिक में तो विलेजेस के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने नॉर्दर्न एंड सदर्न विलेजेस के बारे में जान लिया था। अब हम Cities के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरीके से टाउन्स एंड Cities फ्लरिश हो रहे थे, थ्राइव हो रहे थे। तो हमें Cities के बारे में पता चलता है स्टोरीज़ के थ्रू, मतलब कहानियों के द्वारा, travellers, sculptor and archaeologist के थ्रू भी हमें शहरों के बारे में पता चलता है कि किस तरीके से Cities एंड टाउन्स थ्राइव कर रहे थे। You may have heard about Jatakas. आपने जातकाज के बारे में तो सुना ही होगा। जातकाज क्या थे? ये हैं स्टोरीज, मतलब कहानियाँ, और ये कंपोज की गई थी ऑर्डिनरी पीपल के द्वारा, मतलब आम लोगों ने इनको कंपोज किया था, फिर बाद में इनको राइट डाउन किया गया, मतलब लिखा गया, एंड then इनको प्रिजर्व किया गया, मतलब सेफ रखा गया बुद्धिस्ट मंक्स के द्वारा। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ध्यान रखना, जातकाज क्या है? ये स्टोरीज हैं। अब स्टोरीज का मतलब क्या है कि जातकाज में बहुत सारी कहानियों को इंक्लूड किया गया है, ठीक है। इन स्टोरीज को कंपोज किया था, किया था ऑर्डिनरी पीपल ने, फिर इनको राइट डाउन किया गया, फिर इनको प्रिजर्व किया गया, मतलब सेफ रखा गया बुद्धिस्ट मंक के द्वारा। Here is a part of Jataka story. अब हम नेक्स्ट पेज पर एक जातक स्टोरी पढ़ेंगे जिसमें ये बताया गया है कि किस तरीके से एक पुअर मैन, एक गरीब आदमी ग्रेजुअली, मतलब धीरे-धीरे किस तरीके से वो अमीर बन जाता है। तो जो ये हम स्टोरी पढ़ेंगे कि किस तरीके से एक गरीब आदमी अमीर बन जाता है, ये स्टोरी कहाँ से ली गई है? जातकास से ली गई है। The clever poor man. Once upon a time there was a clever young poor man lived in a city. एक टाइम की बात है जब एक क्लेवर पुअर यंग मैन एक शहर में रहा करता था।
His only resource was a dead rat and he started off selling it for a coin to a hotel for their cat. देखो अब ये क्या करता था, ये ना, अ, डेड रैट्स जो होते हैं ना उनको पकड़ता था, होटल में जाकर बेच देता था। अब उसके बदले उसे coins मिलते थे, ठीक है। अब होटल में जाकर इसलिए बेचता था क्योंकि वहाँ पर कैट्स को फीड कराया जाता था, क्योंकि बिल्ली जो है वो चूहों को खाती है, तो इसके बदले जो है इस क्लेवर मैन को कुछ कॉइन मिल जाया करते थे। तो इसी तरीके से ये अपने लाइवलीहुड को अर्न किया करता था। Then one day there was a storm. अब एक दिन ऐसा आया कि बहुत तेज़ का तूफान आया। तो अब राजा का जो गार्डन था, राजा के गार्डन में ब्रांचेज एंड लीव्स जो है वो टूटकर गिर गई, इतना तेज़ का तूफान आया था। तो राजा का गार्डन काफ़ी मैसी हो गया था। अब जो राजा का गार्डन साफ करने वाला गार्डनर था ना, उसने इतना सारा मैस देखा तो वो ये सोचने लगा कि इतना सारा मैस मैं कैसे साफ करूँगा। अब ये जो क्लेवर पुअर यंग मैन है, इसने क्या किया, इसने इस मौके का फ़ायदा उठाया। इसने गार्डनर को कहा कि ये जो गार्डन है तुम्हारा ये मैं क्लीन कर दूंगा, लेकिन मेरी शर्त ये है कि इसको क्लीन करने के बाद जितनी भी ये वुड्स, ब्रांचेज एंड लीव्स हैं ये मेरी हो जाएंगी। अब गार्डनर ने ये बात सुनी तो उसने इस बात पर अग्री कर दिया। अब इस यंग मैन ने देखो क्या किया, गार्डन के आसपास जितने बच्चे खेल रहे थे ना उनको बुलाया और उनको ये कहा कि मेरे साथ ये स्टिक एंड लीफ उठवा दो, और जैसे ही तुम लोग एक एक स्टिक एंड एक एक लीफ को कलेक्ट करोगे इसी के साथ साथ मैं तुम लोगों को एक एक मिठाई भी दूंगा। सो विद नो टाइम सभी ने मिलकर वो गार्डन साफ कर दिया एंड बहुत सारी लकड़ियों का एंड पत्तियों का एक पाइलअप तैयार हो गया और उन्होंने उसको गेट के सामने रख दिया। अब इसी टाइम पर हुआ क्या कि जो राजा का पॉटर था, जो कुम्हार था, वो आसपास ना फ्यूल के लिए लकड़ियां वगैरह ढूंढ रहा था। तो अब क्या हुआ, उसने इस यंग मैन को देखा, इस यंग मैन ने वो जो सारा का सारा पाइल था ना स्टिक एंड लीफ का, वो इस कुम्हार को बेच दिया। अब कुम्हार को इन लकड़ियों की ज़रूरत इसलिए थी क्योंकि क्या होता है कि जो कुम्हार होते हैं ना वो मिट्टी के बर्तनों को पकाते हैं आग में, तो फ्यूल के लिए उसे लकड़ियां एंड पत्ते चाहिए थे। तो इस यंग मैन ने यहाँ पर दिमाग लगाया और ये सारी के सारे जो ढेर था ना स्टिक एंड लीफ का, वो उसने उस कुम्हार को बेच दिया और इसके बदले यंग मैन को कुछ पैसा मिल गया। देखो किस, कितनी समझदारी से इसने पैसा कमाया है ना। अब इस यंग मैन ने एक अनदर प्लान बनाया और ये प्लान इसका मास्टर स्ट्रोक था। देखो इसने क्या किया, एक जार लिया, उसमें पानी भरा और ये सिटी गेट की तरफ चला गया। अब सिटी गेट पे ना बहुत सारे ग्रास कटर्स होते थे जो घास काटने का काम करते थे। तो इसने क्या किया, 500 ग्रास कटर्स को पानी ऑफर किया। तो अब जैसे ही ग्रास कटर्स ने पानी पिया, दे वर प्लीज्ड, वो खुश हो गए थे। अब इन्होंने इस यंग मैन को ये कहा कि तुमने हमारे लिए इतना अच्छा काम किया है, अब तुम बताओ तुमको क्या चाहिए इसके बदले। तो अब यंग मैन ने क्या कहा, इसने कहा कि जब भी मुझे आप लोगों की हेल्प की ज़रूरत होगी ना, मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। तो अब यही प्लान इसका सक्सेसफुल हुआ।
अब इस यंग मैन ने एक ट्रेडर था, व्यापारी जो होते हैं, उसके साथ इसने दोस्ती कर ली थी। अब ये जो ट्रेडर है इसने एक दिन कहा कि tomorrow a horse dealer is coming, कि एक ना हॉर्स डीलर मतलब हॉर्स बेचने वाला जो डीलर है ना वो आने वाला है और लगभग अपने साथ वो 500 हॉर्सेज लेकर आएगा, 500 घोड़े लेकर आएगा। अब यंग मैन ने जैसे ही ये बात सुनी ना कि शहर में एक हॉर्स डीलर आ रहा है एंड अपने साथ वो 500 घोड़े भी लेकर आएगा, तो अब ये यंग मैन वापस से इन ग्रास कटर्स के पास गया और यहाँ पर इस यंग मैन ने इन ग्रास कटर से हेल्प मांगी। अब ये जो ग्रास कटर्स थे ये ऑलरेडी इसके डेट में थे, क्योंकि इन्होंने प्रॉमिस किया था कि जब भी तुमको ज़रूरत होगी हमारी, हम तुम्हारे काम आएँगे। तो अब इस यंग मैन ने क्या किया, इसने इन ग्रास कटर्स को कहा कि मुझे एक एक बंडल दे दो सभी, और तब तक आप लोग अपनी ग्रासेस नहीं बेचना जब तक मेरी ना बिक जाए। तो इस बात पर सारे के सारे ग्रास कटर्स अग्री हो गए और सबने अपना जो एक एक बंडल है ग्रासेस का वो इसे दे दिया। तो कुल मिलाकर, कुल मिलाकर इस यंग मैन के पास कितने बंडल हो गए थे ग्रासेस के? 500 बंडल हो गए थे। अब ये हॉर्स डीलर जैसे ही शहर में आता है तो इसको कहीं पर भी ग्रासेस नहीं मिलती, क्योंकि ये 500 ग्रास कटर्स जो थे इन्होंने तो मना कर दिया था घास बेचने से। तो अब ये डीलर जाता है इस यंग मैन के पास और अब ये यंग मैन जो है इस सिचुएशन का अच्छा खासा फ़ायदा उठाता है और वो क्या करता है, इन 500 बंडल्स ऑफ ग्रासेस को बेच देता है। इसके बदले उसे 1000 मतलब 1000 coins मिल जाते हैं। तो देख रहे हो आप किस तरीके से एक पुअर मैन जो था वो अपने दिमाग का इस्तेमाल करके एकदम अमीर बन जाता है। हमें इन अर्ली सिटीज़ में रहने वाले लोगों की ज़िंदगी के बारे में अलग-अलग एविडेंसेस से भी पता चलता है, जैसे कि स्कल्प्टर्स। स्कल्प्टर्स कौन होते हैं? मूर्तिकार होते हैं, ठीक है। अब ये जो स्कल्प्टर्स थे ना, ये अपने आसपास के होने वाले सीन्स को डेपिक्ट करते थे कार्व करके, मतलब कि जिस तरीके से लोगों का शहरों में, गांव में एंड फॉरेस्ट में रहने का तरीका था, खाना पीना, उठना बैठना, कस्टम कल्चर जो भी थे, इन चीज़ों को कार्व किया जाता था स्कल्प्टर्स के द्वारा। तो ये जो स्कल्प्टर्स थे ना, ये क्या करते थे, ये railings, pillars and gateways of the buildings पर नक्काशी वगैरह कर दिया करते थे और यहाँ पर लोगों की आवाजाही भी लगी रहती थी, ठीक है, लोग यहाँ पर आते जाते रहते थे। तो इससे भी हमें पता चलता है कि उस टाइम पर गांव में, शहरों में एंड फॉरेस्ट में रहने वाले जो लोग थे उनके कस्टम्स एंड कल्चर किस तरीके के थे। तो दूसरा हमने क्या देखा, दूसरा हमने देखा कि स्कल्प्टर्स के थ्रू पता चलता है। अभी इनको फिगर्स को बाद में देखेंगे, एक बार यहाँ देखते हैं क्या है, यहाँ देखते हैं क्या लिखा हुआ है। Many of the cities that developed from about 2500 years ago were capitals of the Mahajanapadas, जिसके बारे में आपने चैप्टर नंबर 5 में भी पढ़ा हुआ है। देखो हम जिन सिटीज़ की बात कर रहे हैं ना, इनमें से कुछ सिटीज़ तो ऐसी हैं जो 2500 साल पहले डेवलप हुई थी और ये जो शहर थे ये, अ, महाजनपदस की कैपिटल्स भी रह चुके हैं, मतलब इसकी राजधानियां भी रह चुके हैं। एंड अगर आपको याद हो तो हमने चैप्टर नंबर 5 में इन कैपिटल्स के बारे में भी पढ़ा था। यहाँ पर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि हमने मगध की कौन सी दो कैपिटल्स पढ़ी थी।
इसके अलावा आपको मैं ये भी याद दिला दूं कि हमने ये भी पढ़ा था इन कैपिटल्स को जो है सराउंड किया जाता था by building massive fortification walls. और हमने ये भी पढ़ा था ये बड़ी बड़ी दीवारें क्यों बनाई जाती हैं, इसके हमने कुछ चार पांच रीजंस भी पढ़े थे। तो आप वो चीज़ एक बार रिवाइज कर लेना, ठीक है। काफ़ी सारे शहरों में आर्कियोलॉजिस्ट को रिंग वेल्स भी मिले हैं। अब ये रिंग वेल्स होते क्या हैं, इसमें क्या था कि इनको मिला इन वेल्स के अंदर कि काफ़ी सारे पोर्ट्स को एक रो में जचाया हुआ है, या ये कह लो कि जो सिरेमिक रिंग्स हैं उनको अरेंज किया हुआ था एक दूसरे के ऊपर, ठीक है। तो सिरेमिक रिंग्स का मतलब क्या है, जो ये पोर्ट्स होते हैं ना, सिरेमिक के बने हुए थे, ठीक है। तो ये देखो, जैसे कि आप ये देख रहे हो, ये है रिंग वेल्स, इसमें जो ये पोर्ट्स है ना वो एक दूसरे के ऊपर ऐसे जचाए हुए हैं, मतलब जिन्हें आप ये कह सकते हो कि सिरेमिक रिंग्स जो हैं वो एक दूसरे के ऊपर ऐसे अरेंज्ड थी। अब ये जो आर्कियोलॉजिस्ट को रिंग वेल्स मिले हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान में रखनी है। और एक चीज़ ये ध्यान में रखनी है कि ये रिंग वेल्स को यूज़ किस लिए किया जाता था, ठीक है। इन रिंग वेल्स को यूज़ किया जाता था शायद या तो टॉयलेट्स के लिए, या ड्रेनेज के लिए, या फिर गार्बेज को डंप करने के लिए, मतलब कूड़ा फेंकने के लिए। तो ये तीनों रीजंस आपको पता होने चाहिए, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ये जो रिंग वेल्स हैं ये लोगों के घरों में भी बनी हुई मिली थी आर्कियोलॉजिस्ट को, ठीक है। तो ये जो पूरा पैराग्राफ है ना रिंग वेल्स का, ये ध्यान में रखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आर्कियोलॉजिस्ट को जो ऑर्डिनरी लोग थे उनके पैलेसेस, मार्केट्स एंड होम्स वगैरह नहीं मिले हैं, या फिर ये कह सकते हो कि अभी थोड़ी सी डिस्कवरी होना बाकी है। इसके अलावा जो ये पैलेसेस, मार्केट्स एंड होम्स ना मिलने का जो रीज़न है वो ये है कि ये जो घर वगैरह होते थे ना लोगों के, ये वुड के बने हुए होते थे, मड ब्रिक के बने हुए होते थे, थैचेड हाउस होते थे। तो ये जो चीज़ें ना ये सर्वाइव नहीं कर पाती हैं ज़्यादा टाइम तक। अब मैं आप लोगों को एक चीज़ और ध्यान दिला दूँ कि आपने अगर पाटलिपुत्र में पढ़ा हो, जब हम पाटलिपुत्र के बारे में पढ़ रहे थे तो जो अशोका एंड चंद्रगुप्त मौर्य हैं, हमने मौर्यन एम्पायर में पढ़ा, तो इनके जो पैलेसेस थे ना वो भी लकड़ी के बने हुए थे। हालांकि उन लकड़ियों में ना उनको स्टोन वगैरह को कार्व किया हुआ था, लेकिन लकड़ियाँ इतने टाइम तक थोड़ी ना सर्वाइव करती हैं। तो जो ये ऑर्डिनरी लोग थे, जो राजा महाराजा रहा करते थे, इनके पैलेसेस, इनके होम या जो मार्केट होती थी ना, वो wood, mud brick and thatched houses थे, तो इसीलिए ये ज़्यादा टाइम तक सर्वाइव नहीं हो पाए। एंड यही रीज़न है कि आर्कियोलॉजिस्ट को आम लोगों के घरों के बारे में, राजाओं के पैलेसेस के बारे में उतने रिमेन्स नहीं मिले जितने चाहिए थे। अब देखो यहाँ तक हमने ये तो पढ़ लिया कि सिटीज़ के बारे में हमें स्टोरी से पता चलता है, मतलब जैसे कि हमें जातका स्टोरी से पता चलता है, स्कल्प्टर से भी हमें पता चलता है अर्ली सिटीज़ के बारे में, जिसका एक एग्जाम्पल यहाँ पर भी दिया हुआ है। इसके अलावा archeology के थ्रू भी हमें पता चलता है, जैसे कि हमने रिंग वेल्स का भी एग्जाम्पल पढ़ा। तो अभी हम पढ़ेंगे कि हमें शहरों के बारे में ना travellers से भी पता चलता है।
तो क्या होता था ना कि इन अर्ली सिटीज़ में जो सेलर्स थे या travellers थे वो आते रहते थे और जो यहाँ आते थे उसके बारे में वो डिटेल्ड अकाउंट लिखा करते थे। तो एक हमें मोस्ट डिटेल्ड अकाउंट मिलता है एक अननोन ग्रीक सेलर के द्वारा लिखा हुआ। हमें उस ग्रीक सेलर का नाम नहीं पता, वो अननोन है, लेकिन उन्होंने एक पोर्ट का जो है पूरा डिस्क्रिप्शन दिया था। तो कौन सा पोर्ट, कौन से पोर्ट पर इसने विजिट किया एंड किस पोर्ट के बारे में इसने क्या-क्या लिखा, वो चीज़ हम यहाँ पर जानेंगे। तो ये जो अननोन ग्रीक सेलर है इसने बात की थी बरूच की। तो आप एक बार map number 7 page number 105 पर देख लेना और फिर आ, हम यहाँ पर देखेंगे कि सिटी की डिस्क्रिप्शन कैसे की इस ग्रीक सेलर ने। The story of Barygaza. अब देखो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं बरूच की और यहाँ पर ये बैरीगाजा कैसे आया। देखो ये जो बैरीगाजा है ना, ये बरूच का ना ग्रीक नेम है। अब जो सेलर यहाँ पर आया था विजिट करने, उसने अपनी लैंग्वेज में लिखा है, तो वो ग्रीक सेलर था, तो उसने बरूच को क्या बोला था, बैरीगाजा, क्योंकि बैरीगाजा जो है वो, अ, ग्रीक नेम है बरूच का, ध्यान रखना। बैरीगाजा की जो गल्फ थी वो काफ़ी नैरो थी, तो इसी वजह से जो लोग समुद्र से यहाँ इस पोर्ट पर आते थे शिप्स के थ्रू, उनको नेविगेट करने में काफ़ी दिक्कत होती थी। तो इन शिप्स को हेल्प की जाती थी नेविगेशन में, किसके द्वारा, लोकल फिशरमैन के द्वारा, और ये काफ़ी स्किलफुल एंड एक्सपीरियंस्ड होते थे और इनको राजा ने ही एम्प्लॉय किया हुआ होता था। अब देखो बाहर से यहाँ पर इस पोर्ट पर सामान भी लाया जाता था बैरीगाजा में, एंड बैरीगाजा से सामान बाहर लेके भी जाया जाता था। तो जो सामान यहाँ पर इंपोर्ट होता था, मतलब जो सामान यहाँ पर लाया जाता था वो था wine, copper, tin, lead, coral, topaz, cloth, इसके अलावा gold and silver coins. And इस पोर्ट से बाहर सामान एक्सपोर्ट भी किया जाता था, बाहर भेजा भी जाता था, जैसे कि हिमालयन प्लांट्स, आइवरी, एगेट, ये सुलेमानी पत्थर होता है जो एगेट होता है, इसके अलावा कार्नेलियन, कॉटन, सिल्क, परफ्यूम, इन चीज़ों को एक्सपोर्ट किया जाता था। अब जो मर्चेंट्स यहाँ पर इस पोर्ट पर आते थे वो राजा के लिए कुछ स्पेशल गिफ्ट भी लेकर आते थे। अब स्पेशल गिफ्ट में जैसे कि कुछ सिल्वर के बर्तन हो गए, या जो गायक लोग हो गए, जो लड़के जो गाने वगैरह गाया करते थे, तो राजा के मनोरंजन के लिए ब्यूटीफुल विमेंस को लाया जाता था। एंड इसके अलावा शराब वगैरह लाई जाती थी, क्लॉथ्स वगैरह लाए जाते थे। तो राजा के लिए भी गिफ्ट में मर्चेंट्स कुछ ना कुछ लाया करते थे, ठीक है। अब ये जो आगे वाला पार्ट है ना, ये हम Next Video में करेंगे। टिल then आप मेरे साथ इंस्टाग्राम एंड टेलीग्राम पर जुड़ना बिल्कुल मत भूलना। This side Priyanka Gaur, I wish you all the best, keep learning, thank you so much for watching this video, thank you. Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel Learning With Pace. Class 6 की History है, चैप्टर नंबर 8। चैप्टर नंबर 8 का ये है थर्ड पार्ट। अभी हम बात करेंगे Punch Marked Coins के बारे में। देखो Punch Marked Coins को ना एक शेप नहीं दी जाती थी, जनरली इनकी शेप कभी-कभी रेक्टेंगुलर होती थी, sometimes square and sometimes round. ध्यान रखना है कि एक शेप नहीं थी बल्कि कभी-कभी रेक्टेंगुलर, समटाइम्स स्क्वायर एंड कभी-कभी राउंड। तो ये शेप जो है जनरली Punch Marked Coins को दी जाती थी। Punch Marked Coins किससे बनते थे? मेटल शीट्स को काट कर बनाया जाता था या फिर जो मेटल ग्लोब्यूल्स है इनको फ्लैटन करके फिर ये शेप दे दी जाती थी, जैसे कि रेक्टेंगुलर, स्क्वायर या फिर राउंड। तो ये अलग-अलग शेप दे दी जाती थी। ये जो Punch Marked Coins थे इनको इंस्क्राइब नहीं किया जाता था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, ठीक है। Punch Marked Coins को इंस्क्राइब नहीं किया जाता था बल्कि इन पर स्टैंप लगाया जाता था। और स्टैंप किसका होता था? सिंबल्स का। तो आप यहाँ पर ये देखो, दो Punch Marked Coins देख रहे हो, एक ये आप देखो इसको थोड़ा सा ध्यान से, यहाँ पर आपको ये कुछ सिंबल्स दिख रहे हैं। तो इस तरीके से ऐसे सिंबल्स का पंच लगाया जाता था, स्टैंप लगाया जाता था। तो सिंबल्स को कैसे, अ, स्टैंप किया जाता था? डाइज को यूज करके या फिर पंचेस को यूज करके, ठीक है। ऐसे ठप्पा नहीं लगाते हैं हम, उसी को हम स्टैंप कहते हैं। Hence they are called punch marked coins, और इसीलिए इनको Punch Marked Coins भी कहते हैं। एंड ये जो Punch Marked Coins है सब कॉन्टिनेंट्स के बहुत अलग-अलग पार्ट में इनको यूज किया गया। इसके अलावा Punch Marked Coins common era के अर्ली सेंचुरीज तक सर्कुलेट होते रहे थे, मतलब ये काफ़ी सालों तक चले थे, लगभग आप ये कह सकते हो 500 साल तक Punch Marked Coins का सर्कुलेशन होता रहा था। अब हम coins के बारे में बात करेंगे। You may have noticed how wealth is measured in terms of coins in the story on page number 82. देखो याद करो, हमने पेज नंबर 82 पर एक स्टोरी पढ़ी थी, वो स्टोरी ली गई थी जातकाज में से, ठीक है। अब देखो उस स्टोरी में हमने क्या पढ़ा था कि किस तरीके से एक पुअर मैन रिच बन जाता है, मतलब एक गरीब आदमी एकदम अमीर बन जाता है। तो उसकी अमीरियत को हमने कैसे समझा था? लास्ट में उसके पास 1000 coins कलेक्ट हो गए थे। सो that means जिसके पास जितने सिक्के वो उतना अमीर। तो वेल्थ को मेजर किया जाता था coins के बेसिस पर, ठीक है। जिसके पास जितने सिक्के होंगे उतना अमीर होगा। जैसे कि आज के टाइम पर भी हम यही कहते हैं ना, जिसके पास जितना पैसा वो उतना अमीर है। So in the same way उस टाइम पर भी अमीरियत को मेजर किया जाता था in terms of coins. Archaeologist को लगभग 1000 coins मिले हैं इस पीरियड के, जब आर्कियोलॉजिस्ट ने एक्सकेवेट किया था। एंड ये अर्लीस्ट coins जो हैं लगभग 500 साल तक चले थे और इनको हम क्या कहते हैं? Punch Marked Coins कहते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो। अच्छा, एक चीज ध्यान रखना, ये तो आप ध्यान रखोगे ही, इनकी इनको अलग-अलग शेप दे दी जाती थी, लेकिन एक चीज और ध्यान रखना कि कुछ Punch Marked Coins में आपको ऐसे सिंबल्स मिलेंगे, ये सिंबल्स जो है डाइज एंड पंचेस का यूज करके लगाए जाते थे, एंड कुछ आपको ऐसे प्लेन भी मिलेंगे, ये भी Punch Marked Coins ही होते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पर एक जो है एक्सचेंज की स्टोरी बता रखी है, मतलब आप ये कह सकते हो कि यहाँ पर ना बार्टर सिस्टम के बारे में बता रखा है। मतलब अगर आप किसी को एक चीज़ दोगे तो उसके बदले दूसरी चीज़ लोगे, है ना। तो इसे क्या कहते हैं हम, बार्टर सिस्टम कहते हैं। सो, यहाँ पर एक संगम कलेक्शन से शॉर्ट पोम उठाई गई है। इस पोम को पूरा पढ़ना नहीं है, हमने सिर्फ ये समझना है कि इसमें क्या कुछ कहा गया है। इसमें कहा गया है कि किस तरीके से लोग एक जगह से दूसरी जगह सामान लेकर जाते थे, जैसे कि वाइट पैडी के बदले में सॉल्ट जो है इसका बार्टर सिस्टम होता था, या फिर कई बार क्या होता था कि सॉल्ट के बदले में पैसा होता था, कॉइन होता था मतलब, या फिर वाइट पैडी के बदले में coins एक्सचेंज किए जाते थे। सो, कहने का मतलब है एक मटेरियल के बदले में दूसरा मटेरियल एक्सचेंज किया जाता था। सिर्फ इतना समझना, इससे कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आएगा। अब यहाँ बात करते हैं क्या लिखा हुआ है, cities with many functions. Very often a single town was important for variety of reason. देखो क्या होता है कि एक सिंगल टाउन जो होता है वो बहुत सारे रीजंस की वजह से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कि आपको ना यहाँ पर मैप नंबर सेवन और मैप नंबर सेवन आपको मिलेगा पेज नंबर वन ज़ीरो फाइव पर। आपको मथुरा को लोकेट करना है। आप मथुरा को लोकेट करो, एक बार अपनी बुक खोलो, आप यहाँ पर देखो। अच्छा एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ, देखो हमने Barygaza पढ़ा था ना, बरूच, वो यहाँ पर है। मैंने तब आपको मैप खोलकर नहीं दिखाया था, लेकिन मैं अभी दिखा देती हूँ। अब ये दूसरा देखो यहाँ पर है मथुरा, जिसकी अब हम बात करेंगे, मथुरा, ठीक है। तो अब आप देखोगे कि मथुरा किस तरीके से एक इंपॉर्टेंट टाउन बन गया था। Mathura has been an important settlement for more than 2500 years ago. Mathura 2500 साल से भी ज़्यादा टाइम से एक इंपॉर्टेंट सेटलमेंट रह चुका है। अब जैसे कि देखो हमने यहाँ पर क्या पढ़ा था कि अगर कोई एक सिंगल टाउन बहुत इंपॉर्टेंट होता है ना, तो उसके पीछे वैरायटी ऑफ रीजंस होते हैं। सो सेम वे अगर मथुरा 2500 साल से भी ज़्यादा टाइम से एक इंपॉर्टेंट सेटलमेंट रह चुका है तो इसके पीछे रीज़न क्या है? इसके पीछे रीज़न ये है because it was located at cross road, मतलब ये एक जंक्शन पॉइंट पर लोकेटेड है। जैसे कि अगर नॉर्थ वेस्ट से ईस्ट की तरफ जाना हो ट्रैवलिंग के लिए या ट्रेडिंग के लिए, ठीक है, ट्रैवलिंग के लिए या फिर ट्रेडिंग के लिए अगर नॉर्थ वेस्ट से ईस्ट जाना हो तो भी मथुरा का रूट लेना पड़ेगा, या फिर नॉर्थ से साउथ की तरफ जाना हो तो भी मथुरा का रूट लेना पड़ेगा। तो जो मथुरा है ना, ये क्रॉस रोड पर लोकेटेड है, या ये कह लो कि ये एक जंक्शन पॉइंट है। तो जब भी ट्रैवल या ट्रेड के लिए जाना पड़ेगा ना, तो मथुरा से होकर जाना पड़ेगा। तो इसीलिए मथुरा एक इंपॉर्टेंट सेटलमेंट रह चुका है।
जैसे कि इस चीज़ को एक बार हम लोग मैप में देखते हैं, ये है मथुरा। तो अगर नॉर्थ से साउथ जाना हो या फिर नॉर्थ वेस्ट से ईस्ट जाना हो, कैसे भी जाना हो, ये एक इम्पोर्टेंट जो है रूट था ट्रैवल एंड ट्रेडिंग के लिए। तो इसीलिए मथुरा एक इम्पोर्टेंट सेटलमेंट रह चुका है। इसके अलावा और भी बहुत सारे रीज़न है जो हम यहाँ पर पढ़ेंगे, जैसे कि यहाँ पर श्राइन्स भी थी। श्राइन्स पता है ना क्या होती हैं, जो रिलीजियस प्लेसेस होते हैं। इसके अलावा इस सिटी को फोर्टिफिकेशन भी कराया गया था चारों तरफ, और फोर्टिफिकेशन कराने का मेन रीज़न यही था कि ताकि, अ, जो इम्पोर्टेंट सेटलमेंट है ना उन पर कोई अटैक ना कर पाए। मथुरा के आसपास जो रहने वाले फार्मर्स एंड हर्डर्स थे वो मथुरा के लोगों को फूड वगैरह भी प्रोवाइड किया करते थे। एंड मथुरा एक इम्पोर्टेंट सेंटर था जहां पर फाइन स्कल्प्टर किए जाते थे, मतलब मूर्ति कला यहाँ पर बहुत अच्छी की जाती थी। इसके अलावा अदर रीजंस भी हैं, जैसे कि अराउंड 2000 ईयर्स अगो मथुरा जो है वो कुशानाज की सेकंड कैपिटल थी। मतलब मथुरा जो है, जो ये शहर है, ये जो टाउन है, ये कुशानाज की सेकंड राजधानी थी, तो इसलिए भी ये एक, एक इम्पोर्टेंट सेटलमेंट था। हालांकि इसके बारे में हम चैप्टर नंबर 9 में पढ़ेंगे। हालांकि ये हम 8th पढ़ रहे हैं, बस इससे नेक्स्ट चैप्टर में हम कुशानाज के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हम ये भी देखेंगे कि कुशानाज ने जो है गोल्ड coins को सर्कुलेट किया था। देखो अभी तो हम Punch Marked Coins के बारे में पढ़ रहे हैं, लेकिन हम नेक्स्ट में क्या पढ़ेंगे, नेक्स्ट चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि किस तरीके से जो कुशानाज थे उन्होंने गोल्ड coins को सर्कुलेट किया था। Mathura was also religious centre. Mathura एक रिलीजियस सेंटर था। बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज भी यहाँ पर थी, जैन श्राइन्स भी यहाँ पर थे। इसके अलावा ये एक इम्पोर्टेंट सेंटर था कृष्ण की भक्ति के लिए। और हालांकि ये, अ, पहले ही नहीं बल्कि आज के टाइम पर भी बहुत इम्पोर्टेंट सेटलमेंट है, क्योंकि आज भी कृष्ण की भक्ति में जो लोग लीन रहते हैं वो मथुरा जाते ही जाते हैं। सो मथुरा जो है आज भी एक इम्पोर्टेंट सेटलमेंट है, या ये कह सकते हैं कि रिलीजियस सेंटर है, क्योंकि आज भी वहाँ पर बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज हैं, जैन श्राइन्स हैं। इसके अलावा यहाँ पर कृष्ण की भक्ति की जाती है। Several inscriptions on surface such as stone slabs and statues have been found in Mathura. Mathura में आपको बहुत सारे ऐसे इंस्क्रिप्शंस भी मिलेंगे जो कि सरफेसेस पर किए गए हैं, जैसे कि स्टोन स्लैब्स पर या फिर स्टैचूज पर। तो यहाँ पर हमें इंस्क्रिप्शंस भी पाई जाती हैं। ये जो इंस्क्रिप्शंस है ना, ये बहुत ही शॉर्ट हैं, छोटी-छोटी हैं, और इन इंस्क्रिप्शंस में लिखा क्या हुआ है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आप ध्यान देना। देखो जो मैन या फिर समटाइम्स जो विमेन है, जो मोनेस्ट्रीज को एंड श्राइन्स को वो गिफ्ट दिया करते थे, उन गिफ्ट के बारे में डिस्क्राइब किया हुआ है इन शॉर्ट इंस्क्रिप्शंस में।
ध्यान रखना कि मथुरा में जो ये इंस्क्रिप्शंस पाई गई हैं ये शॉर्ट इंस्क्रिप्शंस हैं एंड इन शॉर्ट इंस्क्रिप्शंस में क्या इंस्क्राइब किया हुआ है? दान इंस्क्राइब किया हुआ है। जैसे कि देखो आज के टाइम पर भी आप देखोगे ना कहीं गांव वगैरह में जाकर, तो जब कोई अमीर आदमी ना किसी एक मंदिर में चढ़ावा चढ़ाता है, जैसे कि लगा लो लाखों करोड़ों में, तो उसका नाम ना इंस्क्राइब कर दिया जाता है एक न-, मंदिर की एक प्लेट पर। So in the same way उस टाइम पर जो man and women monasteries and shrines में दान दिया करते थे, उन दान का जिक्र जो है वो शॉर्ट इंस्क्रिप्शंस में लिखा हुआ है। These were made by king and queens, officer, merchants, crafts persons who lived in the city. And ये short inscriptions जो हैं ये किसने बनवाए हुए हैं? राजा रानियों ने, ऑफिसर्स ने, मर्चेंट्स ने, क्राफ्ट पर्सन्स ने जो शहर में रहा करते थे। फॉर इंस्टेंस ये जो इंस्क्रिप्शंस है मथुरा से, इसमें मेंशन किया गया है गोल्ड स्मिथ को, blacksmith, weavers, basket makers, garland makers. Garland makers मतलब जो माला बनाते हैं, जैसे कि फूलों की माला बनाना, एंड परफ्यूमर्स। सो इन सब के बारे में जिक्र किया हुआ है। हालांकि आपको याद सिर्फ इसमें इतना रखना है कि जो मथुरा में इंस्क्रिप्शंस पाई गई वो शॉर्ट है और इसमें ना गिफ्ट्स के बारे में जिक्र किया हुआ है, वो गिफ्ट जो मैन एंड समटाइम्स विमेन ने मोनेस्ट्रीज एंड श्राइन्स में दिए थे, या ये कह लो दान में जो चीजें दी थी। Crafts and Craftspersons, देखो हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस से उस टाइम के क्राफ्ट के बारे में भी पता चलता है। तो हमें एक चीज़ तो ये पता चलती है कि इस टाइम पीरियड में फाइन पोट्री बनाई जाती थी। फाइन पोट्री मतलब जो बर्तन होते थे मिट्टी के, वो बहुत ही सुंदर तरीके से बनाए जाते थे, बहुत ही प्रिसाइज तरीके से। इनको किस नाम से जाना जाता है? Northern Black Polished Ware. अब Northern Black Polished Ware क्यों? देखो ये नॉर्दर्न नाम क्यों आया? क्योंकि ये जो पोट्री है ना, ये सब कॉन्टिनेंट के नॉर्दर्न पार्ट में पाई गई, तो इसीलिए नॉर्दर्न नाम है। ब्लैक पॉलिश्ड का मतलब इसीलिए है कि इस पर ब्लैक कलर की पॉलिशिंग की जाती थी ताकि ये थोड़ा चमकदार लगे। एंड वेयर का मतलब होता है पोट्री या बर्तन, ठीक है। तो इसीलिए Northern Black Polished Ware के बारे में हमें पता चलता है जो कि नॉर्दर्न पार्ट में पाए गए। Remember that archaeological evidences for many crafts may not have survived. एक चीज़ आप ध्यान रखना कि अदर क्राफ्ट्स के जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस है ना, वो अभी तक सर्वाइव नहीं हो पाए, रीज़न बीइंग कि काफ़ी टाइम हो चुका है इसीलिए। तो हमें टेक्स्ट से पढ़कर ये पता चलता है कि इस टाइम पीरियड में ना मैन्युफैक्चर ऑफ क्लोथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी। एंड क्लोथ का मैन्युफैक्चर दो सेंटर में किया जाता था और दो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटर थे जो आपको ध्यान में रखने हैं, एक तरफ नॉर्थ एंड दूसरी तरफ साउथ। तो नॉर्थ में कौन सा सेंटर था? वाराणसी में, एंड साउथ की तरफ मदुराई में। तो आपको दोनों के नाम याद रखने हैं, Varanasi in the north and Madurai in the south. ये दोनों ही इंपॉर्टेंट फेमस सेंटर थे, यहाँ पर क्लोथ को मैन्युफैक्चर किया जाता था।
और इन दोनों ही सेंटर में मैन एंड विमेन दोनों मिलकर काम करते थे। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपको ध्यान में रखना है। Many craft persons and merchants now formed associations known as shrenis. अब बहुत सारे ऐसे जो क्राफ्ट पर्सन थे एंड मर्चेंट्स थे। अब देखो क्राफ्ट पर्सन वो लोग हो गए जो कपड़ा मैन्युफैक्चर करते थे एंड मर्चेंट वो हो गए जो ट्रेडिंग करते थे। इन्होंने ना अपने एसोसिएशन बना रखे थे और इसी एसोसिएशन को हम क्या कहते हैं, श्रेणीज कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। एक चीज ध्यान रखना इसमें कि क्राफ्ट पर्सन की श्रेणीज अलग थी एंड मर्चेंट्स की श्रेणीज अलग थी। श्रेणीज का मतलब आप समझ गए कि इनका अपना एक ऐसे प्रॉपर ऐसे एसोसिएशन बना हुआ था। यहाँ पर मर्चेंट्स हो गए सारे और यहाँ पर क्राफ्ट पर्सन्स हो गए। तो जो, अ, क्राफ्ट पर्सन की श्रेणीज थी, ये लोग क्या करते थे, ये लोग ना, अ, ट्रेनिंग प्रोवाइड करते थे कि क्लोथ को कैसे मैन्युफैक्चर करना है। इसके अलावा रॉ मटेरियल को प्रोवाइड करते थे। इसके अलावा फिनिश्ड प्रोडक्ट जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करते थे। अब किसको डिस्ट्रीब्यूट करते थे, मर्चेंट्स को। अब जो मर्चेंट्स की श्रेणी थी वो क्या करती थी, वो ट्रेडिंग का काम किया करती थी। तो ध्यान रखना आप लोग कि जो क्राफ्ट पर्सन की श्रेणी थी उसका काम क्या था, ट्रेनिंग प्रोवाइड करना, रॉ मटेरियल प्रोवाइड करना, इसके अलावा जो फिनिश्ड प्रोडक्ट हो जाता है उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना। तो फिनिश्ड प्रोडक्ट पता है ना आपको क्या होता है कि जैसे अगर शर्ट बनके तैयार हो गई तो जो वो फाइनल प्रोडक्ट है उसे हम फिनिश्ड प्रोडक्ट कहते हैं। इसके अलावा जो मर्चेंट की श्रेणी थी उसका काम क्या था, वो ट्रेड को ऑर्गेनाइज करते थे। अब जो ये श्रेणीज हैं ये बैंक्स की तरह भी काम करते थे और ये क्वेश्चन आया हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से इस पैराग्राफ से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो ये जो श्रेणीज है ये बैंक की तरह भी काम करते थे। तो जो रिच मैन एंड वीमेन थे ये अपनी मनी को यहाँ पर डिपॉजिट कराते थे एंड इस मनी को इन्वेस्ट किया जाता था एंड जो इंटरेस्ट का पार्ट बनता था ना वो इनको वापस रिटर्न कर दिया जाता था जिन्होंने डिपॉजिट कराया है मनी को। या फिर इसके अलावा कुछ पार्ट इस मनी का, जो इंटरेस्ट का ये मनी है ना, ये कुछ पार्ट इसका रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस या मोनेस्ट्रीज में दान दे दिया जाता था या इनको सपोर्ट किया जाता था बाय गिविंग मनी, ठीक है। अब यहाँ पर इस पैराग्राफ में क्या लिखा हुआ है एक बार ये देखो, northern black polished ware. Northern black polished ware hard होते थे। अब ये ब्लैक है मतलब ब्लैक पॉलिश्ड है, that means कि ब्लैक सरफेस होता था, तो ब्लैक सरफेस होने की वजह से काफी शाइनी एंड मेटालिक लुक लगता था, मतलब ऐसे चमकदार सा लुक आता था इन बर्तनों का।
अब ये जो पॉटर है किस तरीके से मेटेलिक लुक देते थे इन अर्थन वेयर में? देखो क्या होता था कि जो ये कुम्हार होते थे ना, अपने मिट्टी के बर्तनों को हाई टेम्परेचर पर तपाते थे आग की भट्टी में। किल्न होता है आग की भट्टी, तो भट्टी में ये जो कुम्हार हैं अपने इन अर्दन वेयर को, मतलब मिट्टी के बने हुए बर्तनों को हाई टेम्परेचर पर तपाते थे। तो जब मिट्टी के बर्तनों को हाई टेम्परेचर पर तपाया जाएगा तो क्या होएगा, उसके बाहर के सरफेस पर ब्लैकनिंग होने लगेगी, काली काली परत आने लगेगी। उस काली परत के ऊपर फिर से पतली एक परत लगा दी जाती थी काली, काले रंग की, और फिर उससे क्या होता था कि पोटरी जो है वो चमकदार लगने लगती थी। ऐसा लगता था जैसे कि मिरर लाइक शाइन हो, मतलब जैसे शीशे में एक चमक आती है ना, तो वैसी ही चमक Northern Black Polished Ware में दे दी जाती थी। तो इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान रखना। अब जो आगे वाला पार्ट है, आगे हम क्या पढ़ेंगे, rules for spinning and weaving. ये जो पार्ट है हम Next Video में करेंगे। टिल then आप मेरे साथ टेलीग्राम इंस्टाग्राम पर जुड़ना बिल्कुल मत भूलना। This side Priyanka Gaur, I wish you all the best, keep learning. Thank you so much for watching this video. Thank you. Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel Learning With Pace. Class 6 की History का चैप्टर नंबर 8 है। चैप्टर नंबर 8 का ये है फोर्थ पार्ट। अभी हम बात करेंगे rules for spinning and weaving के बारे में। देखो अर्थशास्त्र में ना स्पिनिंग एंड वीविंग के रूल्स बताए हुए हैं एंड अर्थशास्त्र के बारे में चैप्टर नंबर 7 में ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है। देखो अर्थशास्त्र में जो रूल्स बताए हुए हैं, इसके अलावा एक चीज़ ये भी बताई हुई है कि किस तरीके से एक स्पेशल ऑफिशियल, पहले तो स्पेशल ऑफिशियल का मतलब समझो, इसका मतलब होता है हिंदी में पदाधिकारी, और इसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि जैसे कोई सुपरवाइजर होता है या कोई सरकारी ऑफिसर होता है, ठीक है। तो जो स्पेशल ऑफिशियल है उसके सुपरविजन में, उसकी निगरानी में किस तरीके से कारखानों में स्पिनिंग एंड वीविंग का काम होगा, इस चीज़ को डिस्क्राइब किया हुआ है। और अब यहाँ पर रूल्स लिखे हुए हैं कि स्पिनिंग एंड वीविंग के क्या-क्या रूल्स होने चाहिए। जैसे कि सबसे पहले तो यहाँ पर यह बताया हुआ है कि कारखानों में कौन लोग काम कर सकते हैं, जैसे कि विडोज विमेन, इसके अलावा जो यंग विमेन है जो डिफरेंटली एबल्ड है, मतलब जिनको किसी न किसी तरीके का कोई डिसऑर्डर है, नन्स एंड कर्टेजन्स की जो मदर्स होती हैं, एंड जो किंग के यहाँ विमेन काम किया करती थी बट अब वो रिटायर हो चुकी हैं, या फिर वो विमेन जो पहले टेम्पल्स में काम करती थी लेकिन अब वो रिटायर हो चुकी हैं वहाँ से भी। तो ये सभी औरतें काम कर सकती हैं कारखानों में। और इनको क्या करना है, इनको ना रॉ मटेरियल को प्रोसेस करना है। रॉ मटेरियल जैसे कि wool, bark, cotton, hemp, flax, इनको प्रोसेस करके फिनिश्ड प्रोडक्ट तैयार करना है।
ठीक है, अब दूसरा रूल यहाँ पर लिखा है कि इन सभी, अ, वर्कर्स को जो सैलरी दी जाएगी वो क्वालिटी एंड क्वांटिटी के हिसाब से दी जाएगी। अब क्वालिटी एंड क्वांटिटी का मतलब क्या है? सबसे पहले क्वालिटी का मतलब समझो कि अगर फिनिश्ड प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा होगा, क्वालिटी बहुत अच्छी होगी तो पैसा मिलेगा उस हिसाब से। इसके अलावा क्वांटिटी मतलब जितना ज़्यादा फिनिश्ड प्रोडक्ट होगा उतने ही हिसाब से पैसा मिलेगा। तो क्वालिटी एंड क्वांटिटी दोनों का ध्यान रखा जाएगा। अब थर्ड रूल लिखा हुआ है कि जिन विमेन को घर से बाहर निकलना अलाउड नहीं है तो वो भी घर में बैठकर काम कर सकती हैं। कैसे? कि वो खुद तो घर से निकल नहीं सकती, लेकिन वो अपनी सर्वेंट को कारखानों में भेज सकती हैं और उनकी सर्वेंट घर पे रॉ मटेरियल ला के दे सकती हैं इन विमेन को, और ये विमेन फिनिश्ड प्रोडक्ट को फिर दोबारा से कारखाने में पहुंचा सकती हैं। फोर्थ रूल क्या है? फोर्थ रूल ये है कि जो विमेन वर्कशॉप में मतलब कारखानों में जा सकती हैं वो फिनिश्ड प्रोडक्ट को खुद ही कारखानों में लेकर जाएंगी एंड कारखानों में ही जब वो जाएंगी तब उनको वेजेस दी जाएंगी, मतलब उनको सैलरी दी जाएगी। फिफ्थ रूल क्या है? फिफ्थ रूल ये है कि कारखानों में लाइट बहुत सही होनी चाहिए ताकि जो ऑफिशियल है वो अच्छे तरीके से क्वालिटी को चेक कर सके, ठीक है, एग्जामिन कर सके। एंड फिफ्थ रूल क्या है? अगर सुपरिटेंडेंट मतलब जो सुपरवाइजर है या स्पेशल ऑफिशियल जिसे हम कह रहे हैं, और उसको यहाँ पर एक और नाम हम बोल सकते हैं सुपरिटेंडेंट, तो अगर ये सुपरिटेंडेंट विमेन की तरफ गलत नज़र से देखेगा या फिर काम के अलावा उनसे फालतू बातें करेगा तो सुपरिटेंडेंट को पनिश किया जाएगा। अब सेवेंथ रूल ये है कि अगर विमेन अपना काम ढंग से कंप्लीट नहीं करेंगी तो उनको फाइन पे करना होगा या फिर उनका थंब मतलब उनका अंगूठा भी काटा जा सकता है। So these are few rules जो अर्थशास्त्र में लिखे हुए हैं। अब आपको इसमें देखो ध्यान सब कुछ रखना है, इंपॉर्टेंट है। एक तो आपको ये ध्यान रखना है कि अर्थशास्त्र में स्पिनिंग एंड वीविंग के रूल्स लिखे हुए हैं। इसके अलावा ये सारे रूल्स आपको पता होने चाहिए, क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांसेस हैं यहाँ से, ठीक है। A closer look Arikamedu. अब आपने अरिकामेडु को मैप नंबर सेवन में लोकेट करना है। अरिकामेडु है पुडुचेरी में। नेक्स्ट पेज पर रोम के बारे में भी बताया हुआ है, वो बॉक्स भी हमने पढ़ना है, लेकिन उससे पहले अरिकामेडु की बात करेंगे। लगभग बाईस सौ से उन्नीस सौ साल पहले अरिकामेडु एक इंपॉर्टेंट कोस्टल सेटलमेंट था। यहाँ पर दूर दराज के प्लेसेस से सामान लाया जाता था और सामान लाया जाता था शिप्स के थ्रू एंड सामान को अनलोड किया जाता था।
Arikamedu में एक बहुत बड़ा ब्रिक स्ट्रक्चर भी मिला है, मतलब ईंट का बना हुआ ढांचा भी मिला है। That means कि यहाँ पर एक ये वेयर हाउस भी था। तो एक चीज यहाँ पर आपको क्या याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये पैराग्राफ, ध्यान से आपको इसको समझना है और याद रखना है। देखो, Arikamedu एक कोस्टल सेटलमेंट था, यहाँ पर शिप्स के थ्रू सामान लाया जाता था एंड ये जो सामान लाया जाता था ना, ये डिस्टेंट प्लेसेस से लाया जाता था, मतलब दूर दराज के प्लेसेस से लाया जाता था और इस सामान को Arikamedu में अनलोड किया जाता था, मतलब सामान को यहाँ पर उतारा जाता था। ठीक है, इसके अलावा आपको ये याद रखना है कि यहाँ पर एक ईंट का बना हुआ बहुत बड़ा ढांचा था, बहुत बड़ा मैसिव स्ट्रक्चर था। अब ये जो मैसिव स्ट्रक्चर था ये क्या था? ये था एक वेयर हाउस। ठीक है, अब एक चीज ध्यान रखना, जहां पर सामान अगर उतारा जाए, जहां पर सामान को अनलोड किया जाए, सो that means वहां पर तो वेयर हाउस होगा ही होगा, क्योंकि वेयर हाउस क्या होता है, जहां पर कच्चे सामान को स्टोर किया जाता है। पॉइंट क्लियर हो गया? तो ये पॉइंट आपने ध्यान रखना है कि Arikamedu में सामान उतारा जाता था, डिस्टेंट प्लेसेस से ये सामान लाया जाता था एंड Arikamedu में वेयर हाउस भी मिला है और ये वेयर हाउस ईंट का बना हुआ था और बहुत मैसिव स्ट्रक्चर था, बहुत बड़ा ये ढांचा था। अब यहाँ पर जाहिर सी बात है, इस वेयर हाउस में ये अनलोडेड सामान को स्टोर किया जाता होगा। अब दूसरी चीज यहाँ पर क्या मिली है वो देखिए, मेडिटेरेनियन रीजन में यहाँ पर पोट्री मिली है। अब इस पोट्री को क्या कहा गया? पोट्री का मतलब पता है ना, मतलब जिसे हम बर्तन कहते हैं। तो इस पोट्री को कहा गया एम्फोरे। ध्यान रखना एम्फोरे, ये नाम भी आप याद रखेंगे, आया हुआ है ये क्वेश्चन। ठीक है, अब ये एम्फोरे क्या है? टोल डबल हैंडल्ड जार्स, मतलब एक जार था ये जो बहुत बड़ा था, टोल था, एंड डबल हैंडल्ड मतलब दो इसके हैंडल लगे हुए थे। जैसे कि देखो ये एक जार हो गया, ठीक है, अब इसमें ऐसे डबल हैंडल लगे हुए हैं, ये देखो ऐसे, ये है एम्फोरे। कहाँ पाया गया? मेडिटेरेनियन रीजन के पास। ओके, तो ध्यान रखना है ये है एम्फोरे जो कि टोल डबल हैंडल्ड जार था। अब क्वेश्चन ये भी आया हुआ है एक बार कि इस जार को, एम्फोरे को किस लिए यूज किया जाता था? तो ऐसा कहा जाता है कि इसमें लिक्विड्स को स्टोर किया जाता होगा। ठीक है, लिक्विड को मतलब जो लिक्विड पदार्थ होते हैं, जो तरल पदार्थ होते हैं, उनको स्टोर किया जाता होगा, जैसे कि या तो वाइन मतलब या तो शराब या फिर ऑयल मतलब तेल। ओके, अब आपको दूसरा क्या याद रखना है, यहाँ पर एम्फोरे मिला है। Amphorae that means tall double handle jar था ये, और इस जार को यूज किया जाता था लिक्विड को स्टोर करने के लिए, या तो शराब या फिर ऑयल।
अब थर्ड चीज यहाँ पर क्या है जो पाई गई, that is stamped red glazed pottery. Stamped का मतलब स्टैम्प लगा हुआ था, रेड ग्लेज्ड का मतलब क्या है, रेड कलर का चमकदार पोट्री यहाँ पर पाया गया, जिसे क्या बोला गया, क्या नाम दिया गया, एरेंटाइन वेयर। एरेंटाइन वेयर नाम क्यों दिया गया इसे? क्योंकि ये एक शायद रेड ग्लेज्ड पोट्री शायद एरेंटाइन शहर में पाई जाती रही होंगी, और ये एरेंटाइन जो है ये एक शहर का नाम है जो कि इटली में है। फाइन, थर्ड चीज आपको ये याद रखनी है। तो थर्ड चीज आपको क्या याद रखनी है कि यहाँ पर एक रेड ग्लेज्ड पोट्री मिली, मतलब एक ऐसी ऐसी पोट्री जो कि रेड कलर की थी, चमकदार थी और जिस पर स्टैंप था, और इस, अ, स्टैम्प्ड रेड ग्लेज्ड पोट्री को एरेंटाइन वेयर कहा गया। और ये एरेंटाइन वेयर, इस वेयर का नाम एरेंटाइन इसलिए पड़ा कि शायद ऐसी stamped red glazed pottery Arentine में पाई जाती रही होंगी और इसीलिए इसका नाम इस एरेंटाइन के शहर के नाम पर पड़ गया और ये शहर इटली में है। इसके अलावा आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो स्टैंप लगाया जाता था इस रेड ग्लेज्ड पोट्री पर, ये स्टैंप लगाया जाता था वेट क्ले को प्रेस करके। अब फोर्थ चीज यहाँ पर क्या पाई गई है, फोर्थ चीज यहाँ पर पाई गई है कि एक ऐसी पोट्री जो यहाँ लोकली बनाई जाती थी, लेकिन ये पोट्री जो बनाई जाती थी ना, इस पर रोमन डिजाइन किया जाता था। सो that means यहाँ पर रोम का कोई ना कोई कनेक्शन रहा होगा या फिर रोम के लोग यहाँ आकर रहे होंगे, ठीक है। एंड इसके अलावा Roman lamp, glassware and gem, मतलब जेम स्टोन, ये चीजें यहाँ पर पाई गई हैं। अब फिफ्थ चीज जो यहाँ पर पाई गई है वो है स्मॉल टैंक। अब ये स्मॉल टैंक जो है डाइंग वैट्स के लिए यूज किया जाता होगा। डाइंग वैट्स मतलब कपड़ों को डाई करने के लिए, रंगीन बनाने के लिए, कपड़ों को रंग देने के लिए, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर सेमी प्रीशियस स्टोन्स भी पाए गए हैं, ग्लास भी पाए गए हैं, और इस semi precious stones and glass से बीड्स बनाए जाते थे, ऐसे करके, ऐसे मोती से बनाए जाते थे, ठीक है। तो सिक्स्थ चीज ये पाई गई। अब एक चीज यहाँ पर और ध्यान रखनी है कि तमिल ब्राह्मी इंस्क्रिप्शंस भी यहाँ पाए गए। Several pieces of pottery have inscriptions in Brahmi, कि कुछ ऐसी पोट्री थी जिस पर ना ऐसे ब्राह्मी लिपि पाई गई है, ब्राह्मी लिपि से कुछ लिखा हुआ मिला है। और ये जो ब्राह्मी लिपि है इसको यूज किया जाता था तमिल लिखने के लिए, ध्यान रखना। अब देखो यहाँ पर आपको क्या-क्या चीजें याद रखनी है, मैं दोबारा से रिवाइज करा देती हूँ क्योंकि ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, तो एक बार इसको दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। पहली चीज आपको क्या ध्यान रखनी है कि Arikamedu एक कोस्टल सेटलमेंट था। ठीक है, पहली चीज आपको क्या ध्यान रखनी है, कोस्टल सेटलमेंट था। यहाँ पर सामान उतारा जाता था और सामान लाया जाता था दूर दराज के क्षेत्र से, और सामान शिप्स के थ्रू लाया जाता था। अब सामान यहाँ उतारा जाता था, that means यहाँ पर एक वेयर हाउस भी था। पहली चीज याद हो गई। दूसरी चीज, एम्फोरे मिले हैं यहाँ पर। एम्फोरा क्या होती है? एक ऐसा जार जिसमें ऐसे डबल हैंडल लगे हुए हैं और इसमें लिक्विड को स्टोर किया जाता होगा, जैसे कि या तो वाइन या फिर ऑयल। थर्ड चीज आपको क्या याद रखनी है, यहाँ पर एरेंटाइन वेयर मिले हैं और ये वेयर का नाम एरेंटाइन इसलिए पड़ा कि ये जो है शायद ऐसी रेड ग्लेज्ड पोट्री एरेंटाइन में पाई जाती रही होंगी जो कि हमें फिर Arikamedu में मिली, और ये जो एरेंटाइन है ये एक इटली में शहर है। अब फिफ्थ चीज़ आपको क्या याद रखनी है, आपको याद रखना है कि यहाँ पर ऐसी पोट्री बनाई जाती थी जो कि लोकली बनाई जाती थी, लेकिन उन पर रोमन डिज़ाइन दिया जाता था, तो शायद रोमन, अ, पीपल के साथ इनका किसी न किसी तरीके का कनेक्शन रहा होगा। फिर आपको ध्यान रखना है यहाँ पर स्मॉल टैंक मिले हैं और इन स्मॉल टैंक में क्या होता था, ये थे डाइंग वेट्स। इससे क्या होता था कि क्लोथ्स को, अ, रंग दिया जाता था, अलग-अलग तरह का कलर जो है वो क्लोथ पर, अ, चढ़ाया जाता था। फिर आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर बीड्स बनाए जाते थे जो कि सेमी प्रीशियस स्टोन्स या ग्लास के बने हुए होते थे। फिर आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पर ऐसी पोट्री पाई गई है जिस पर इंस्क्रिप्शन किया हुआ था, और इंस्क्रिप्शन कौन सी स्क्रिप्ट में किया हुआ था, कौन सी लिपि में, ब्राह्मी लिपि में। ठीक है, तो that means यहाँ पर तमिल ब्राह्मी इंस्क्रिप्शंस पाए गए हैं और ये ब्राह्मी लिपि को यूज किया जाता है तमिल को लिखने के लिए। अब यहाँ पर हम Elsewhere में रोम की बात करेंगे। अब आपने रोम को लोकेट करना है मैप नंबर 6 में, और मैप नंबर 6 आपको, अ, पेज नंबर 76 पर मिल जाएगा। रोम एक बहुत पुराना शहर है यूरोप का, एंड इसके अलावा रोम जो है वो उसी टाइम पर यूरोप में डेवलप हुआ जिस टाइम पर हमारे यहाँ गंगा वैली में शहर डेवलप हुए थे। तो साइमल्टेनियसली हमारे यहाँ इंडिया में गंगा वैली के पास शहर डेवलप हो रहे थे एंड वहीं यूरोप में रोम जो शहर है वो डेवलप होने लगा था। रोम एक बहुत बड़े एम्पायर की राजधानी रह चुका है। इसके अलावा रोम जो है काफ़ी जगहों तक स्प्रेड था, जैसे कि Europe, North Africa and West Asia. Augustus एक बहुत इंपॉर्टेंट रूलर था, एक बहुत इंपॉर्टेंट एम्पायर था रोम का।
और इसने लगभग 2000 साल पहले यहाँ पर रूल किया था। ऑगस्टस ने ये कहा था कि रोम एक सिटी ऑफ ब्रिक था and he made into a city of marble. That means, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसने कहा कि रोम एक ईंटों का शहर था जिसको मैंने मार्बल का शहर बनाया। मतलब पहले ये ईंटों का बना हुआ था जिसको मैंने फिर मार्बल, संगमरमर के पत्थर से पूरा बिल्ड कराया है। ऑगस्टस के बाद जो रूलर्स आए थे उन्होंने यहाँ पर टेम्पल्स बनवाए, बहुत सुंदर से महल भी बनवाए यहाँ पर। इसके अलावा जो लेटर रूलर्स थे उन्होंने एम्पी थिएटर्स यहाँ पर बनवाए। अब ये जो एम्पी थिएटर्स थे ये क्या थे? ये ना ओपन ऐसे एरिनास थे जहाँ पर चारों तरफ सीढ़ियाँ लगी हुई थी और इन सीढ़ियों पर बैठकर हर एक सिटीजन्स अलग-अलग तरीके के शोज, अलग-अलग तरीके के कार्यक्रम देख सकते थे। यहाँ पर पब्लिक बाथ बनवाए थे और जाहिर सी बात है कि मैन एंड वीमेन के लिए सेपरेट टाइमिंग्स होते रहे होंगे। यहाँ पर लोग बैठा करते थे, एक दूसरे से मिला करते थे, रिलैक्स्ड किया करते थे, आराम किया करते थे। इसके अलावा यहाँ पर रूलर्स ने ह्यूज एक्विडक्ट्स बनवाए हुए थे। ये ना एक आर्टिफिशियल ऐसे टैंक से होते हैं जिससे वाटर को सप्लाई किया जाता है। तो इन एक्विडक्ट्स के थ्रू वाटर को कन्वे किया जाता था शहर के लोगों तक, बाथ के लिए, फाउंटेन के लिए एंड अदर, अ, उनके पर्सनल यूज़ के लिए, टॉयलेट्स के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से ये रोम शहर जो है डेवलप किया गया था। अब इसकी आगे ना कुछ एक्सरसाइज भी दी हुई है, वो भी कर लेते हैं। चलो ये फिलिंग द ब्लैंक्स कर लेते हैं। देखो सबसे पहला फिलिंग द ब्लैंक्स क्या है? Dash was the word use for large land owners in Tamil. Tamil में लार्ज लैंड ओनर्स को क्या कहा जाता था? वेलालर, ठीक है। तो इसमें क्या आएगा? वेलालर। नेक्स्ट है कि जो ग्राम भोजक हैं वो बड़ी-बड़ी जमीनों के मालिक थे, तो वो उन अपने लैंड को किन से कल्टीवेट कराते थे? स्लेव्स से या फिर हायर्ड वर्कर से। नेक्स्ट है ploughmen were known as dash in Tamil. Tamil में प्लाउमैन, ऑर्डिनरी प्लाउमैन को क्या कहा जाता था? उझावर। नेक्स्ट है मोस्ट गृहपतिज वर। अब जो गृहपतिज थे वो क्या थे? स्मॉलर लैंड ओनर्स थे। और एक चीज और ध्यान रखना, ये इंडिपेंडेंट थे, ठीक है। अब ये क्वेश्चन आप लोग कर लेना, यहाँ पर करेक्ट वन पर भी हम एक बार टिक कर लेते हैं, तो इससे हमारे जो एमसीक्यूज हैं वो भी सॉल्व हो जाएँगे। देखो रिंग वेल्स को किस लिए यूज किया जाता था? ड्रेनेज के लिए। Punch Marked Coins जो है वो किसके बने थे? सिल्वर के। नेक्स्ट है मथुरा एक इंपॉर्टेंट सेंटर था किस चीज़ का? रिलीजियस सेंटर, ठीक है। इसके अलावा श्रेणीज जो है वो एसोसिएशन था किसके? क्राफ्ट पर्सन का जो एसोसिएशन था उसे हम श्रेणीज बोलते हैं। इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट डेट भी आप ध्यान रखने, रख लेना। आयरन का जो यूज़ होने लगा था वो लगभग कुछ 3000 साल पहले यूज़ होने लगा था। Iron cities and punch marked coins, इनका जो यूज़ है वो बढ़ने लगा था कुछ लगभग 2500 साल पहले। संगम लिटरेचर का जो कंपोजिशन हुआ था ये कब हुआ था? 2300 साल पहले, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। एंड Arikamedu एक कोस्टल सेटलमेंट था जहाँ पर दूर दराज के क्षेत्रों से सामान लाया जाता था एंड यहाँ पर सामान को अनलोड किया जाता था। तो ये कब की बात है? 2200 से 1900 साल पहले की। तो यहाँ पर हमारा एट्थ चैप्टर कंप्लीट होता है। हम कल करेंगे नाइन्थ चैप्टर के बारे में बात। टिल देन आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। My Instagram I D is Priyanka Gaur eight. This is Priyanka Gaur. I wish you all the best. Keep learning. Thank you so much for watching this video. Thank you. Bye bye.